नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। राजधानी पटना में पिछले दिनों रुपेश हत्याकांड काफी चर्चे में रहा। हालांकि ऐसा नहीं है कि अब रुपेश हत्याकांड मामला चर्चे में नहीं है, लेकिन इस बार चर्चा कुछ और तरीके से है। दरअसल राजधानी पुलिस इस मामले को सुलझाने का दावा ठोक रही है और साथ ही साथ जिस तरीके से उन्होंने एक आरोपी को गिरफ्तार करने और फिलहाल उसे एक अन्य मामले में, क्योंकि आरोपी की जो गिरफ्तारी हुई वो हत्याकांड के मामले में हुई थी, लेकिन बाद में उसको न्यायिक हिरासत में आर्म्स मामले में भेज दिया गया। लेकिन इन सब मामलों के बाद जहां एक तरफ प्रशासन की, पुलिस प्रशासन की किरकिरी हो रही है, तो वहीं दूसरी तरफ पटना पुलिस के अधिकारी SSP Upendra Sharma पीड़ित परिवार से मिलने उनके घर गए, इस शाबाशी के साथ कि उन्होंने इस मामले को सुलझा लिया और मीडिया से इस बात की जानकारी पीड़ित परिवार को ना हो, इसलिए खुद रुपेश की पत्नी और उनके परिवार से मिलने SSP Upendra Sharma Chhapra पहुंचे, जहां उन्होंने पीड़ित परिवार से मिलने के बाद पत्रकारों से बातचीत की। इस दौरान पत्रकारों ने उनसे कई सवाल पूछे, जिसमें यह भी पूछा गया कि Chhapra आने का आखिर कारण क्या था, तो उन्होंने साफ तौर पे कहा कि ये मामले के उद्भेदन के बाद पुलिस प्रशासन जो है, इससे पहले पुलिस के पास कुछ भी नहीं था, वो परिवार से मिलने आया था, नहीं आया था, लेकिन अब पुलिस के पास बताने को कुछ है, इसलिए वो Chhapra आई है। हालांकि इस दौरान क्या कुछ कहा वरीय पुलिस अधिकारी उपेंद्र शर्मा ने, आप खुद सुनिए।
जब जब कोई गैरकानूनी काम होगा तब तक एफ आई आर होगा। जब ऋतुराज पकड़ाया है तो ऋतुराज के पास से एक अवैध आर्म्स बरामद हुआ, तो उस संबंध में भी एक एफ आई आर होगा, लॉजिकल है, इसलिए उस केस में वो जेल गया है। हालांकि पकड़ाया वो मर्डर केस में है, तो एक केस से दूसरे केस में वो रिमांड हो जाएगा, ऑन रिकॉर्ड पे आ जाएगा वो। एक प्रक्रिया की बात।
सर, लेकिन रोडरेज जैसी छोटी सी घटना पे हत्या जैसा बड़ा जघन्य अपराध।
मैंने इस संबंध में एक डिटेल्ड पीसी की है, आप लोग के चैनल्स पे वो चला होगा।
ऐसे जो सीबीआई जांच की मांग कर रहे हैं परिजन कि हम संतुष्ट नहीं है इस जांच से।
देखिए, इस पर मेरी कोई टिप्पणी नहीं है। मैंने आपको बताया, मेरे आने का प्रयोजन बहुत स्पष्ट था, मैं क्यों यहाँ पे आया था। जब मेरे पास कुछ नहीं था परिवार को बताने के लिए तब मैं नहीं मिला उनसे। जब मेरे पास कुछ है तो स्पष्टता से, पारदर्शिता से उनके साथ शेयर करने आया था, क्योंकि इस पूरे घटनाक्रम के, इस पूरे जो घटना हुई, जो इंसिडेंट हुआ, उसके सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स वही हैं। महीने एक बहुत बहुचर्चित हत्याकांड हुआ था और पूरे बिहार के लिए बहुत ही संवेदनशील घटना थी और इसको
आईडी नीचे करो तो, तो।
बहुत ही बढ़िया लेवल से इसको मॉनिटर किया जा रहा था। मैं भी इस अनुसंधान का एक इंटीग्रल पार्ट रहा हूँ। तीन तारीख को हम लोगों ने घटना के संबंध में एक डिटेल्ड पीसी की थी, जो कि आप लोगों को ज्ञात होगा, और हम लोग इसमें सफलतापूर्वक इस केस को उद्भेदन करने में अब तक सफल रहे हैं। जो एक्चुअल अपराधकर्मी है जिसके द्वारा गोली चलाई गई है, हम लोग के अनुसंधान में जो साक्ष्य आए हैं उस आधार पर उसको हम लोगों ने हिरासत में लिया है और उसको जुडिशल कस्टडी में भेजा है। आगे की प्रक्रिया चल रही है। अब तक हम लोगों की, मेरी व्यक्तिगत रूप से फैमिली से जो विक्टिम की जो डिसीज्ड हैं, कि जो वाइफ है, उनसे मेरी मुलाकात नहीं हुई थी। मैं बेसिकली आया था, मुझे लगा कि मेरा फ़र्ज़ है, मुझे उनके साथ शेयर करना चाहिए। आप लोग के माध्यम के से उन तक अनुसंधान नहीं पहुंचना चाहिए। मैं उनसे बेसिकली अनुसंधान हम लोग किस तरीके से किया है और कैसे उस अपराधी तक पहुँचे हैं वो शेयर करने आया था, उनका कुशल क्षेम लेने आया था और उनको किसी तरह की कोई दिक्कत है वो जानने के लिए आए थे। वर्तमान में चूँकि अभी वो लोग वहाँ नहीं हैं पटना में, तो अभी हम लोग इनको एक आज हम लोग आज से ही इनको हम एक बॉडीगार्ड भी दे रहे हैं, जो कि एक बेयर मिनिमम रिक्वायरमेंट भी है। और हालांकि बेसिक बेसिक जो आज का आने का प्रयोजन था वो था कि जो इन्वेस्टिगेशन हुआ है वो परिजनों से, जो फर्स्ट रिस्पॉन्डर्स इस केस के हैं, जो सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स इस केस के हैं, उनके साथ शेयर किया जाए और उनको सारी चीज़ें पारदर्शिता से बताई जाएँ, ये उद्देश्य था।
तो साफ तौर पे आपने सुन लिया। इसके साथ साथ उन्होंने जो बातें कही जिसमें आरोपी की गिरफ्तारी और फिर उसे न्यायिक हिरासत में भेजने जैसे मामले, और साथ ही साथ सवाल ये भी उठा कि जब रोड रेज जैसे मामले में क्या पुलिस प्रशासन इस बात को मानती है कि इस तरीके की घटना और उस घटना के बाद एक से डेढ़ महीने के बाद ऐसी वारदात हो जाना, क्या ये पुलिस को पचता है? लेकिन इन सब मामलों में वरीय पुलिस अधीक्षक जो हैं वो खुद बचते नजर आए और उन्होंने मीडिया के इस सवालों से किनारा किया। लेकिन इन सब के बावजूद भी जहां एक तरफ पीड़ित परिवार है वो पुलिस के इस दावों को खारिज कर रही है, ऐसे में पुलिस के द्वारा परिवार से मिलने के बाद अब परिवार की प्रतिक्रिया का इंतजार है कि आखिर पुलिस ने जो इस दावे की सत्यता दिखाई है कि जिस तरीके से जांच हुई उस जांच की पूरी प्रक्रिया को परिवार के साथ साझा किया गया है और उसके बाद पुलिस आखिरी नतीजे पर पहुंची है, उसमें उसे बताने के बाद अब परिवार की क्या प्रतिक्रिया इसका इंतजार है। लेकिन फिलहाल पुलिस ने पीड़ित परिवार की पत्नी, पीड़ित परिवार जो है उसमें खास करके rupesh सिंह की पत्नी को एक बॉडीगार्ड मुहैया करा दिया है जो उनकी सुरक्षा का देखभाल करेगा। लेकिन देखने वाली बात होगी आगे कि क्या कुछ होता है इस पूरे मामले में, अभी और कितने सवाल और, और कितने जवाब देखने को मिलते हैं, ये सारी जानकारी dtvbharat आपको देगा। इसलिए विशेष जानकारी के लिए अगर आपने अब तक हमारे Facebook Page को, जिस पे हम हैं, तो अगर आपने अब तक हमें लाइक नहीं किया हो तो हमारे Facebook Page को Like करें, साथ ही साथ हमारे यूट्यूब पेज को Subscribe करें। ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी हम मौजूद हैं, वहां भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। बने रहे dtvbharat के साथ। नमस्कार।